नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। गया जिले के टिकारी प्रखंड के मशहूर बुलेट बाबा से जानने वाले आशुतोष कुमार मिश्र ने आज मुखिया पद के साथ साथ गोपनीयता की शपथ ली है। बता दें कि ये वही बुलेट बाबा है जिन्होंने जेल में बंद रहकर इस बार बिहार त्रिस्तरीय panchayat chunav के मुखिया पद के लिए चुनाव जीता है और ये वही बुलेट बाबा है जो हाथ में हथकड़ी लटकाए अपना नामांकन दाखिल करने पहुंचे थे। ऐसे में ये बुलेट बाबा बिहार में बेहद फेमस है और इन्होंने इस बार मुखिया पद के लिए चुनाव जीत लिया है, जिसके बाद आज इन्हें जेल से सीधा प्रखंड कार्यालय तक ले जाया गया और वहां जाकर सारी कागजी प्रक्रियाओं को पूरा कराया गया। ऐसे में क्या कुछ तस्वीरें निकल कर आ रही है और शपथ ग्रहण के समय क्या कुछ हुआ वहां पर, कैसे ये शपथ ग्रहण और गोपनीयता की शपथ लेते हुए नजर आ रहे हैं, आइए पहले आप इन तस्वीरों और वीडियो को देखिए। बता दें कि बुलेट बाबा के नाम से गया जिले में टिकारी प्रखंड के लाफ पंचायत के निवर्तमान मुखिया एवं जेल में बंद रहते दोबारा चुनाव जीतकर मुखिया की कुर्सी बरकरार रखने वाले आशुतोष कुमार मिश्र ने आज पद और गोपनीयता की शपथ ली है। न्यायालय के आदेश पर सेंट्रल जेल गया से पुलिस कस्टडी में टिकारी पहुंचे मुखिया आशुतोष कुमार मिश्र कागजी प्रक्रिया पूरी करने के बाद प्रखंड सभागार में आयोजित शपथ ग्रहण कार्यक्रम में हिस्सा लिया, जहां निर्वाची पदाधिकारी सह बीडीओ वेद प्रकाश ने मुखिया मिश्र के साथ सरपंच पारस कुमार सहित सभी वार्ड सदस्यों एवं, एवं पंच को पद और गोपनीयता की नशा मुक्ति की शपथ भी दिलाई। इधर मिश्र के शपथ लेने के आने की सूचना पर उनकी एक झलक पाने और जेल में रहकर जीत दर्ज करने के लिए बधाई देने वालों की भीड़ उमड़ पड़ी है। जैसे ही शपथ ग्रहण समारोह से मिश्र बाहर निकले, समर्थकों ने फूलमाला से उनका स्वागत किया और जीत की बधाई भी दी। समर्थकों के उत्साह, स्नेह और प्यार भरी जुनून से अभिभूत मुखिया आशुतोष कुमार मिश्र ने सबों का अभिवादन स्वीकार करते हुए इसे लाफ पंचायत की सम्मानित जनता एवं मतदाता के साथ क्षेत्र के लोगों के पुनः आशीर्वाद और समर्थन की जीत बताया। मालूम हो कि मारपीट के आरोप में न्यायालय के समक्ष आत्मसमर्पण के बाद पेरोल पर जेल से आकर उन्होंने मुखिया पद के लिए नामांकन दाखिल किया था, जिसके बाद संपन्न चुनाव में मतदाताओं ने मिश्र के पक्ष में बम्पर वोटिंग कर जेल में रहते हुए उन्हें जीत दिलाई। मुखिया मिश्र के जेल में बंद रहने की स्थिति में उनके समर्थक एवं पंचायत क्षेत्र के न्याय पसंद ग्रामीण स्वतः चुनाव प्रचार की कमान अपने हाथों में उठाते हुए गांव-गांव में घूमकर बुलेट बाबा के समर्थन में लोगों से मत देने की अपील की थी। मालूम हो कि कई जीते हुए जनप्रतिनिधि गिरफ्तारी के डर से शपथ लेने नहीं जा रहे थे। ऐसे में बिहार के मशहूर बुलेट बाबा ने आज मुखिया और गोपनीयता की शपथ एक साथ ली और साथ ही साथ उनकी एक झलक पाने के लिए उनके समर्थकों की भीड़ जुटती हुई नजर आई, जिसके बाद उन्होंने सभी का अभिवादन किया और इसे पंचायत की जीत बताया। आपको लगातार हम ये तस्वीरें दिखा रहे हैं जो कि शपथ ग्रहण के समय से निकल कर आ रही है। फिलहाल के लिए इतना ही। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।